हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं jp power share का टेक्निकल एनालिसिस, साथ ही में करेंगे इसके कुछ फंडामेंटल एनालिसिस को भी डिस्कस। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा jp power का जो स्टॉक है बहुत ही नेरो रेंज में यहाँ पर काम करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो क्या हमें यहाँ पर बाइंग करनी चाहिए और यदि हम यहाँ पर बाइंग करेंगे तो क्या टारगेट और क्या स्टॉप लॉस यहाँ से हमें एक्सेप्ट करना चाहिए, इस पर हम करेंगे चर्चा। साथ ही में जो फंडामेंटल पैरामीटर हमें डिस्कस करना है उसके लिए मैं लेकर के चलता हूं आपको स्क्रीनर्स पर। यहां पर हम डिस्कस करेंगे इसके कुछ फंडामेंटल पैरामीटर को। तो फ्रेंड यहां पे आप देख सकते हैं jp power के स्टॉक के जो पैरामीटर मैंने यहाँ पे लगाए हैं उन्हें हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, जिससे हमें यहाँ पर और भी ज्यादा प्रिडिक्शन लगाने में क्लियरिटी मिल सके। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा स्टॉक का जो मार्केट कैप है वो आपको यहाँ पर कितना दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट कैप के मामले में स्टॉक की बात करें तो चार हजार नौ सौ चौंतीस करोड़ रुपए का हमें मार्केट कैप दिखाई देता है। करंट प्राइस की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं सात रुपए बीस पैसे स्टॉक के अंदर करंट प्राइस आपको देखने को मिल जाती है। ये देखिएगा सात रुपए बीस पैसे की आपको करंट प्राइस देखने के बाद हाई और लो को अगर डिस्कस किया जाए यहाँ पर आप देखेंगे नौ रुपए छप्पन पैसे का हाई और पांच रुपए पैंतालीस पैसे का लो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब हम बात कर लेते हैं स्टॉक के पीई रेशो की। तो फ्रेंड देखिए बहुत ही बढ़िया पी रेशो निकल करके आ रहा है। इस बात का ध्यान रखें jp power का स्टॉक एक penny stock है और penny stock होने के बावजूद इस स्टॉक का जो पीई रेशो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है उसे अगर आप देखें इलेवन पॉइंट सेवन है और इसे आप कंपेयर करके देखिए किससे, इसी इंडस्ट्री के पी से। ये देखिएगा यहाँ पर जो इंडस्ट्री है इसके पी से हम इसे कंसीडर करते हैं तो 22.8 है और इसके कंपेयर में इस स्टॉक का जो पी है बहुत अच्छा वैल्यूएशन निकल करके आ रहा है। उसका सिंपल सा रीजन है पी रेशियो जितना कम हो उतना हमारे लिए यहाँ पर पॉजिटिव पॉइंट निकल करके आता है। अगर हम यहाँ पर बात कर लेते हैं बुक वैल्यू की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 15.6 रुपए की इसकी बुक वैल्यू है और यहाँ पर करंट प्राइस को देखिए सात रुपए बीस पैसे, मतलब इसकी बुक वैल्यू जो है इसके करंट प्राइस से डबल चलती हुई हमें दिखाई दे रही है। तो फ्रेंड यहाँ पर यदि स्टॉक आने वाले समय में अपनी बुक वैल्यू की तरफ भी चलता है तो आपको यहाँ पर बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलने वाला है। तो इस पॉइंट को बिल्कुल ध्यान रखें कि इसकी बुक वैल्यू बहुत अच्छी दिखाई देती है। एक penny stock होने के बावजूद यहाँ पर स्टॉक की जो वैल्यूएशन निकल करके आ रहे हैं बहुत अच्छे यहाँ पर देखने को मिलते हैं। डिविडेंड यहाँ पर नहीं मिलता, penny stock के डिविडेंड तो प्रोवाइड नहीं करवाएगा। कई सारे दिग्गज स्टॉक भी हमें यहाँ पर डिविडेंड नहीं देते, तो ये तो फिर भी एक penny stock है। यहाँ पर आप देखिएगा रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की अगर बात की जाए तो यहाँ पर क्या निकल करके आ रही है, 7.41 की रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दिखाई दे रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 1.64 आपको रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा फेस वैल्यू की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा दस रुपए की फेस वैल्यू के साथ स्टॉक यहाँ पर काम करता हुआ आपको देखने को मिलता है। साथ ही में अगर हम बात करते हैं इसकी होल्डिंग पैटर्न की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशन की जो होल्डिंग है इस स्टॉक में अभी है कितनी, तो यहाँ पर आप देखेंगे सेवन परसेंट यहाँ पर फॉरेन इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग आपको देखने को मिलती है और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन की जो होल्डिंग है वो आपको दिखाई देती है ट्वेंटी टू पॉइंट टू परसेंट, जो कि एक बहुत अच्छा फिगर हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ट्वेंटी टू पॉइंट टू परसेंट की डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन होल्डिंग होना एक penny stock में अपने आप में बहुत ही अच्छी बात हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं पब्लिक होल्डिंग की। तो फ्रेंड देखिए पब्लिक के हाथ में सबसे ज़्यादा यहाँ पर होल्डिंग हमें दिखाई देती है, फिफ्टी पॉइंट टू परसेंट की हमें पब्लिक होल्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अगर हम बात करते हैं प्रमोटर की होल्डिंग की, तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा थ्री पॉइंट वन जीरो प्रमोटर होल्डिंग है, उसमें भी कुछ होल्डिंग यहाँ पर प्लेज हमें दिखाई देती है। यहाँ पर आप देखेंगे प्रॉफिट की बात करें, एक penny stock है, आप अगर कंपेयर करना चाहें इसे आप वोडाफोन आइडिया से भी कंपेयर कर सकते हैं, लेकिन उस पर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, उस पर भी मैं बुलिश हूँ। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो वोडाफोन आइडिया लॉस करती हुई दिखाई देती है और ये भी एक penny stock है और वो भी penny stock है। लेकिन इस penny stock को अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर स्टॉक क्या करता है, प्रॉफिट जनरेट कर रहा है। कितना, आप देखिए चार सौ बाईस करोड़ रुपए का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पर कंपनी को हमें होता हुआ दिखाई देता है। अब हम यहाँ पर देखेंगे कितनी क्वांटिटी को डिलीवर किया जा रहा है। इसके लिए मैं लग करके आपको एनएससी की वेबसाइट पे यहाँ पर आप देख सकते हैं jp power आपके सामने लगाया है, क्लोजिंग है सात रुपये बीस पैसे पे। इसके नीचे चलते हैं और यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि कितनी क्वांटिटी को यहाँ पर डिलीवर किया जा रहा है। तो फिर यहाँ पर आप देखिएगा डिलीवर क्वांटिटी को मैं यहाँ पर अप्लाई करने वाला हूँ। यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करूंगा कि कितनी क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर की जा रही है। तो यहाँ पर आप देखिएगा नीचे जो ऑप्शन निकल करके आ रहा है सिक्योरिटी वाइज डिलीवर पोजीशन का, उसमें क्या बताया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए, इसे मैं हाईलाइट करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर क्लियरली मेंशन है सिक्योरिटी वाइज डिलीवरेबल जो क्वांटिटी आ रही है उसमें आप देखिए क्वांटिटी ट्रेड कितनी होती हुई आपको दिखाई दी है। यहाँ पर आप देखेंगे एक करोड़ बहत्तर लाख पैंतीस हजार नौ सौ पिचहत्तर क्वांटिटी यहाँ पर ट्रेड हुई है, जिसमें से डिलीवरेबल क्वांटिटी की बात करें तो चौसठ लाख पचास हजार आठ सौ तिरपन क्वांटिटी को यहाँ पर डिलीवर किया गया है। Thirty seven point four three percent किसी penny stock के अंदर डिलीवरी ली जा रही है। इसका मतलब यहाँ पर एक्सेप्ट किया जा सकता है स्टॉक में आपको तेजी देखने को मिलेगी, लेकिन कितनी तेजी मिल सकती है, कहां पर एंट्री करना चाहिए, क्या टारगेट स्टॉप लॉस रखना चाहिए, ये तो हम चार्ट पे ही डिस्कस कर सकते हैं। तो आपको लेकर के चलता हूं चार्ट पे और आप यहाँ पर देखिएगा आपके सामने मैंने jp power का चार्ट यहाँ पर लगा दिया है और जो चार्ट यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट किया गया है यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट करते हुए आपको शो कर रही है। ये देखिए इसे मैंने कर दिया यहाँ पर हाईलाइट। अब आप देखिएगा सात रुपए, ये देखिए सात रुपए के नीचे स्टॉक था, यहाँ से ऊपर आता है सात रुपए के ऊपर और स्टॉक सीधा हमें कहाँ तक जाता हुआ दिखाई देता है, तो लगभग लगभग हमें ये स्टॉक नौ रुपए तक देखने को मिलता है। स्टॉक में होती है गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को एक बार फिर से नीचे लाने की कोशिश करती है। और हमने कहाँ पर देखा सात रुपए बीस पैसे तक की गिरावट के बाद एक हल्की तेजी स्टॉक में दिखाई दी और लगभग आठ रुपए दस पैसे के आसपास जाने के बाद स्टॉक में फिर एक आपको यहाँ पर करेक्शन देखने को मिल जाता है। इसके बाद हम देखते हैं स्टॉक में आती है तेजी और स्टॉक हमें नौ रुपए के भी ऊपर यहाँ पर देखने को मिल जाता है, लेकिन फिर गिरावट होती है और हम देखते हैं सात रुपए पे स्टॉक वापस से सपोर्ट लेता हुआ हमें दिखाई देता है। तो फिर जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ पर बना हुआ है वो हम यहाँ पर कंसीडर कर सकते हैं।
सात रुपए पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें देखने को मिल जाता है। यहाँ से स्टॉक में लौटती है तेजी, ये तेजी स्टॉक को लेकर के जाती है कहाँ तक, तो आप देखेंगे ऊपर आपको नौ रुपए पे फिर से स्टॉक लगभग देखने को मिलता है और यहाँ से गिरावट करता हुआ स्टॉक धीरे धीरे कंसोलिडेट करते हुए नीचे आता है सात रुपए बीस पैसे के आसपास। आप यहाँ पर एक चीज और ऑब्जर्व कर पा रहे होंगे, मुझे लगता है कि यहाँ पर क्या चीज ऑब्जर्व हो रही है, तो आप देखिए ये सात रुपए पे सपोर्ट ले रहा है, ये तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है, इसके पीछे का भी चार्ट आप देखिएगा और मैं खुद आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर जो ग्रीन कलर की लाइन आपको दिखाई दे रही है, इसे ऑब्जर्व कीजिएगा, दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन है। और यहाँ पर एक चीज और दिखाई दे रही है, जब जब स्टॉक नीचे आ रहा है दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज की लाइन को टच करके इसमें एक रिवर्सल हमें देखने को मिल रहा है। ये देखिएगा यहाँ से भी स्टॉक में एक अच्छी तेजी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। ये देखिए इसके बाद स्टॉक में फिर से होती है गिरावट और ये गिरावट स्टॉक को नीचे लेकर के आती है कहाँ तक, तो आप यहाँ पर देखेंगे सात रुपए के भी नीचे तक हमें यहाँ पर स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया। वापस स्टॉक के अंदर लौटती है तेजी, लगभग आठ रुपए के आसपास स्टॉक यहाँ पर जाने की कोशिश करता है, फिर स्टॉक में गिरावट हुई है। और अब आप देखिए जो कंसोलिडेशन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, इतनी सारी कैंडल्स का नेरो रेंज में चल रही है, लेकिन कहाँ पर चल रही है, तो वही ग्रीन लाइन यहाँ पर हमें देखने को मिल रही है। उसी ग्रीन लाइन के अराउंड स्टॉक अभी कंसोलिडेट कर रहा है, जहां पर दो सौ दिनों का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज निकल करके आ रहा है। तो फ्रेंड यदि यहां से रिवर्सल आता है तो क्या हमें एंट्री करना चाहिए? तो फ्रेंड देखिए penny stock है और penny stock में अगर मौका मिले तो चौका मारना चाहिए, ये तो ठीक बात है, लेकिन इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि एक प्रॉपर स्टॉप लॉस को लेकर के चलना पड़ता है और यहाँ पर उतनी ही क्वांटिटी को लिया जाता है जितना कि अपन लॉस को बियर कर सके। तो यदि आप यहाँ पर बाइंग का सोच रहे हैं तो सात रुपए बीस पैसे के आसपास या सात रुपए के आसपास आप बाइंग करते हैं तो ऊपर की तरफ आपको कम से कम जो टारगेट मैं बता दूं नौ रुपए का आपको मिल सकता है आने वाले तीन चार महीनों में। स्टॉप लॉस की अगर बात करें तो यहां पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपको रिस्क भी लेना होगी, साढ़े छह रुपए का आपको यहां पर स्टॉप लॉस रखना होगा, सात रुपए के आसपास आपको यहां पर एंट्री करना चाहिए। तो फ्रेंड यहां पर मैं बता दूं यदि आप इसमें एंट्री कर रहे हैं सात रुपए के आसपास तो पचास पॉइंट की रिस्क है, तो क्वांटिटी सिलेक्शन जो होगा वो यहाँ पर उसी अकॉर्डिंग होगा कि यदि स्टॉक नीचे जाता है साढ़े छह पे हमें एग्जिट करना पड़ जाता है तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम उतनी क्वांटिटी लेंगे कि पचास पैसे के अकॉर्डिंग उस लॉस को हम बियर कर पाए। और ऊपर की तरफ स्टॉक अगर चलता है तो दो रुपए का आपको यहाँ पर प्रॉफिट मिलता है। यदि स्टॉक थोड़ा ठीक ठाक ऊपर चले जाए तो आप अपने स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट शिफ्ट करें और अपने प्रॉफिट को धीरे धीरे सेव करते हुए स्टॉप लॉस को भी ट्रायल किया जा सकता है। अब मैंने आपको यहाँ पर कहा था कि मैं आपको बताऊंगा दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज की लाइन को, यहाँ पर हम इसे कर लेते हैं जूम आउट। और यहाँ पर मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ कि कितनी बार यहाँ पर दिखाई दे रहा है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की लाइन पर सपोर्ट। तो ये देखिएगा यहाँ पर हम देख रहे हैं पूरी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज की दो सौ दिनों की जो लाइन है उसके ऊपर ऊपर ही हमें स्टॉक दिखाई दिया है, उसके नीचे अगर जाता भी है तो वापस तेजी से स्टॉक ऊपर लौट आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको हिस्टोरिकल डाटा मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो फ्रेंड डेफिनेटली मुझे लगता है अभी जहाँ पर स्टॉक काम कर रहा है वहां से पचास पैसे की रिस्क लेकर के आप एक अच्छे टारगेट के लिए जा सकते हैं ऊपर की तरफ लगभग नौ रुपए के लिए। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view JP power share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.